चार चार चार।
गुड इवनिंग टू ऑल, जुड़ जाएं सभी एक बार। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, सभी लाइव आ जाएं एक बार जल्दी से, ताकि सेशन को थोड़ा फास्ट करें।
पीएलसी का
ठीक है, सभी एक बार जुड़ जाएंगे फटाक से। Hello Guruji, hello, good evening, good evening. चलिए फटाक से जुड़ें एक बार जल्दी से, सेशन को आगे बढ़ाया जाए एक बार। Good evening to all, good evening, good evening. जय महाकाल, जय महाकाल। चलिए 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 जुड़ रहे हैं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, फटाक से जुड़ जाइए। चलिए आज आप लोगों के लिए एक यूटिलाइजेशन का भी चैप्टर लेके आया था मैं। यूटिलाइजेशन के चैप्टर को अगर देखोगे तो यूटिलाइजेशन का बेसिक यानी थ्योरी हमने चार यूनिट बोले थे करवाएंगे, जिसमें आपका इल्यूमिनेशन एंड लाइट होगा, हीटिंग होगा, इलेक्ट्रोप्लेटिंग होगा, वेल्डिंग होगा, इस सब ट्रैक्शंस होंगे, इन सब टॉपिक को देखना था, जिसका आप एक, एक लेक्चर दिया था पहले इंट्रोडक्शन, मतलब चैप्टर कौन कौन से पढ़ने हैं, दूसरे में आज इंट्रोडक्शन इल्यूमिनेशन को कैसे पढ़ना है, उसमें आ, हमने अठारह टॉपिक बीस टॉपिक बताया इल्यूमिनेशन के अंदर, उसको आज से आ, आगे कंटिन्यू हम करेंगे। जय महाकाल। rseb की Test series कब शुरू होगी? I hope rseb के बारे में हम लोग वर्क करना शुरू किए हैं, देखते हैं जल्दी से जल्दी आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करेंगे। वर्कलोड एक्चुअली बहुत ज्यादा है और उस रफ्तार से जो है एक तो सर्दी है और हर काम नहीं हो पाता, फिर भी हमारी जितनी भी कोशिश होती है हम करते हैं आपके लिए। और एक चीज और ध्यान रखना है, जो पीएलसी स्काडा के बारे में बात दो मिनट के लिए आपके ना पीएलसी स्काडा की अगर बात करूं है ना, विथ माइक्रो कंट्रोलर है ना, माइक्रो कंट्रोलर के साथ है ना, इनको कवर किया गया है ऐप पर कंप्लीट।
माइक्रो कंट्रोलर।
ये लेक्चर है पीएलसी स्काडा का, तो जिसको भी यूपीपीसीएल के रिगार्डिंग बात करना है बिल्कुल ऑफर स्टार्ट है, आप लोग वहां जा सकते हो, कोई भी प्राइस नहीं ली गई है, बिल्कुल वहां जाओगे तो आप अपने देखोगे अरे ये तो कुछ भी नहीं है, चलो स्टार्ट करते हैं चीजों को। तो पीएलसी स्काडा वहां पे मिल जाएगा, विकास सर ने काफी मेहनत करा है, तो उस चीज का ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए चलिए हम चलते हैं अपने चीजों पे और एक चीज और, पीएलसीएस स्काडा के अलावा एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन था कि बहुत बच्चे जो है SSC JE कोर्स में इनरोल है, बहुत ज्यादा बच्चे SSC JE कोर्स में इनरोल है, ELECTRICAL ENGINEERING के SSC JE कोर्स में आपके ऐप पर इनरोल है। उन बच्चों को अगर किसी स्टेट का एग्जाम देना होता है तो जैसे कि digital electronics, okay, power electronics, analogue electronics, है ना, उसके बाद मैं बात करूं कि यहाँ पे पीएलसी एस्काडा, है ना, ये भी इंक्लूड है, और एक सब्जेक्ट और इंक्लूड है यहाँ पे डिजिटल कंट्रोल सिस्टम। ये पांच सब्जेक्ट का एक पैकेज बना हुआ फाइव सब्जेक्ट का, तो ये भी आप लोग देख लेना कि इस SSC JE के अलावा अगर ये फाइव सब्जेक्ट आपको चाहिए, कुछ भी चार्जेस यहाँ, यहाँ पांच सब्जेक्ट के लिए ओनली 625 अप्रोक्सीमेट आपको अवेलेबल लग रहा होगा यहाँ पे, और यहाँ तो कुछ भी नहीं लग रहा, 125 है, ठीक है ना। इन चीजों का ध्यान रखना, अभी ऑफर प्राइस है तो इस चीज का ख्याल रख लेना थोड़ा सा, ठीक है। चलिए हम चलते हैं आगे, और क्योंकि ऐड ज्यादा करते नहीं आप लोगों के सामने, चलिए चलते हैं। ज्वाइन ध्यान रखना, आप टेलीग्राम से जुड़ जाना, बहुत लिंक मिलेंगे। जहां तक बात रही मशीन Practice-set, वो भी 10 तारीख से, 10 तारीख से आपको बेशक मिलेगा लिंक टेलीग्राम पर। चलिए चलिए, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलिए, मुझे लगता है इतना शांत क्यों है सब बैठा हुआ जी, डाटा क्वेश्चन कराइए सर।
दबा के।
अच्छा अच्छा, चलिए चलिए चलिए, पहला question, first question on the screen, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, क्वेश्चन का जवाब देंगे आप लोग। सर किस पे मिलेगा? Engineersplatform के ऐप पर, Engineersplatform के ऐप पर, है ना, Engineersplatform के ऐप पर, है ना, के ऐप पर जब जाओगे नीचे स्टोर का सेक्शन होगा, वहां पे क्लिक करोगे, चले जाना यूपीपीसीएल, UPPCL में आपको मिल जाएगा कंटेंट। बताइए क्वेश्चन कह रहा है, first question on the screen, creep occur in single phase, phase single phase phi करना था, single phase energy meter when dot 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 is energized and it's mainly because of, किसके कारण, यहां पे खत्म होता है क्वेश्चन। आप जवाब देंगे इसका, जवाब देंगे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। SSC वाले का लिए बस, अरे सब वहां पे जाओ, SSC वाले का भी आ, जो जेई का कोर्स ऑलरेडी ले रखा है उनको पता चल जाएगा कि अभी क्या प्राइस मिल रहा है, कुछ भी नहीं है, आप वहां जाके आसानी से कर सकते हो। चलिए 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 चलिए, तो क्या है, creep occurs in single phase, क्या होगा इसका जवाब ये बताइए अभियंता जी, बताइए क्या होगा इसका राइट जवाब, जवाब आना चाहिए ऐसे क्वेश्चंस के जवाब।
Amit Babu B, B, Alok ji B, सनो सरोज कुमार बी, बी, बहुतों के जवाब बी है। इसका मतलब अच्छा प्रेशर कॉइल ओवर कंपनसेटेड, बिल्कुल बिल्कुल पढ़ा हुआ क्वेश्चन है आप लोगों के, है ना। बस रिपीट होगा यहाँ से, ज्यादा कुछ आपको नहीं देगा क्योंकि न्यूमेरिकल पार्ट लास्ट टाइम में हमने देखा, आगे कई बार होगा तो ज्यादा ज्यादा पीडीएफ भी आप लोग को प्रोवाइड कर दिया जाएगा कि आप लोग उस प्रैक्टिस को देखें और कंटिन्यू आगे करें। यहां से अगर नहीं होगा तो ज्यादा ज्यादा आप लोगों को और प्रोवाइड भी कर दिया जाएगा। चलिए, so right answer is, so right answer is B, B is your right answer. चलिए नेक्स्ट चलते हैं, यहां से आगे की ओर बढ़ते हैं। ज्योति शर्मा जी, ओके। चलिए next question on the screen क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन को एक बार देख लीजिए। कह रहा है the energy meter install at a residence, okay, residence जो आपके घर है, सपनों का महल होता है, okay, at residence charges the, किसके लिए कंज्यूमर, किसके लिए चार्जर जो चार्ज होता है वो किसी कंज्यूमर पर दिया था फॉर यूजेज ऑफ, कौन से ऐसे पावर का यूज के लिए आपके चार्जेज किए जाते हैं एनर्जी मीटर के द्वारा, ठीक है ना। कौन सा ऐसा पावर, क्या अपरेंट पावर है, क्या ट्रू पावर है, क्या रिएक्टिव पावर है, या production of voltage and current, यानी बी बी बी। चलिए Dilip Jyoti B B, true power, बिल्कुल हमेशा ट्रू। जब आप रेजिडेंस की बात करोगे तो ये ट्रू पावर की ही बात करता है। किसकी बात करता है? ट्रू पावर की, ध्यान रखना, ट्रू यानी रियल पावर ये समझता है। इसीलिए जो रेजिडेंस होता है उसमें ये मानता है कि इंडक्टिव लोड तो इतना हुआ है भी होता नहीं, हालांकि आप मोटर घरों में यूज करते हो तो कुछ ना कुछ पावर फैक्टर तो रहता है, पर उसके अकॉर्डिंग कि चलो ठीक है रेजिस्टिव लोड में इसको मान लेते हैं, so cos phi near close to one लिया जाता है, तो पावर फैक्टर ट्रू यानी पावर आपका ट्रू होता है। क्लियर है? इन चीजों का ध्यान रहे, जबकि इंडस्ट्री में कभी नहीं। इसीलिए अगर आप किसी घरों में भी कोई ऐसा सेटअप यूज करते हो जहां पे लोड ज्यादा इंडक्टिव होता है, तुरंत कहता है मीटर बदलिए, मीटर बदलिए। आपको कैसा लेना पड़ेगा? कॉमर्शियल। कैसा लेना पड़ेगा? कॉमर्शियल। क्यों? क्योंकि पावर फैक्टर वहां पुअर होने लगता है। ये ध्यान रहे। चलिए चलिए next question on the screen, next question on the screen. Next question क्या कह रहा है इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। कहता है in an energy meter braking torque is produced to, braking torque जो होता है प्रोड्यूस्ड टू किसके क्या होता है ये बताइए, किसके का, क्या करता है आखिर ब्रेकिंग टॉर्क एनर्जी मीटर के अंदर? जवाब दीजिए एक बार, जवाब जवाब। चलिए श्वेता कुमारी जी बी, दिलीप जी बी। चलिए चलिए जवाब आना चाहिए, सबके जवाब आना चाहिए इस क्वेश्चन के जवाब। <clears throat> Fan motor has more energy consumption जी, इसीलिए मोटर, सिद्धार्थ कुमार, इसीलिए हेवी मोटर अगर होता है तो वहां पे अपने को कमर्शियल चीजें यूज करनी होती है। नॉर्मल लाइट लोड के लिए अपने को ट्रू पावर का ही कंसीडर करना होता है और करते भी हैं, ट्रू पावर ही कंसीडर करते हैं। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब बी बी, इसका भी बी आ रहा है क्या? ब्रेकिंग इंस्टॉलमेंट, नहीं नहीं, इसका तो बी नहीं होगा। आप बाकी देखो क्या होगा। D D demo channel Sachin Chauhan ji B, Shyamo D, ओसो, ओके श्याम ओसो, यानी बहुतों के जवाब आ रहे हैं डी, डी। चलिए चलिए डी जवाब आ रहा है, डी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। इसका मतलब आप लोगों को प्रैक्टिस है, फटाफट गोली की रफ्तार से चलना पड़ेगा। So D is your right to maintain steady state, to maintain speed, है ना, and equal to driving torque, and equal to driving torque. ध्यान रखना यहाँ पे क्या होता है, जो डिस्क होता है ना, यहाँ पे ब्रेकिंग मैग्नेट का यूज किया जाता है ना, ब्रेकिंग मैग्नेट, और यहाँ पे होल भी होते हैं। तो ये क्या होता है, बहुत तेजी का मोशन ना हो, स्पीड को भी कंट्रोल करने का काम करता है, क्योंकि यहाँ पे एक पे होता है एन पोल और दूसरे में होता है एस पोल। शायद आप लोग को नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पे एक पे होता है एन पोल और दूसरे पे होता है एस पोल। इस चीज का भी ख्याल रहे, एक पे एन पोल दूसरा है, तो ये स्पीड को भी कंट्रोल करता है and equal, uh, to the driving torque, driving torque के इक्वल भी होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सर तो फैन फ्री में चलता है क्या? नहीं, फ्री में नहीं चलता, वो आपका एज ए रेजिस्टिव लोड ही मान लिया जाता है कि ठीक है इसको रेजिस्टिव लोड, इसका पावर फैक्टर जो होता है इतना पुअर नहीं होता पावर फैक्टर। लेकिन जब हेवी मोटर इंडस्ट्री वाला यूज करोगे तो वहां पावर फैक्टर पुअर होता है, point six, point seven, point eight होता है, जबकि आपके फैन का पावर फैक्टर पॉइंट नाइन से ऊपर ही जाएगा, पॉइंट नाइन से ऊपर ही, तो इतना हेवी इंडक्टिव लोड नहीं होता, ठीक है ना। चलिए कोई बात नहीं अभिषेक, लेट नहीं होता आपको, आ, अब तो प्लेलिस्ट में शो भी करता है, एक दिन डिले नहीं होता। अब जब नीचे जाओगे लाइव पास्ट लाइव रिकॉर्डेड अगर वीडियो की बात की जाए तो प्लेलिस्ट में नीचे चले जाना, सीधे वीडियो में नीचे चले जाना, लाइव पास्ट वीडियो दिखाएगा। अगर एक घंटे बाद भी देखोगे तो वहां दिखेगा और वहां पर आराम से क्लिक करके जा सकते हो। वो अलग-अलग सेक्शन बने हैं अपलोडेड वीडियो के, लाइव पास्ट वीडियो के, जो अपकमिंग लाइव होगा उसके वीडियो के, तो आप आसानी से वहां पे यूट्यूब पे देख सकते हो। चलो next question on the screen, next question on the screen. Next question क्या कह रहा है, which one of the following is main cause of creeping in the induction type energy meter. कह रहा है कि क्रीपिंग का मेन कॉज क्या होता है इंडक्शन टाइप के एनर्जी मीटर का। एक बार उसको दिखे हुआ नहीं। <clears throat> क्लियर है बताइए। मैं लेट हो गया, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है, लेट हो गया तो अमित बाबू ए, चलिए अमित बाबू ए, चलिए बाकियों के जवाब। फ्रिक्शन कंपनसेशन, फ्रिक्शन कंपनसेशन एक ने जवाब दिया, लेड लेग ओवरलोड कंपनसेशन है ना। नेक्स्ट दिया है ब्रेकिंग टॉर्क प्रोड्यूस, ठीक है। चलिए which one of the following main cause of creeping, main cause of creeping in induction type meter, क्या होगा जवाब दीजिए। सी सी सी, चलिए C A, overload compensation, overload compensation. चलिए फटाफट फटाफट, इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर, फटाफट जवाब दीजिए। ए ए, चलिए। फ्रिक्शन देखिए, अगर बात करोगे ना, friction compensation is also, friction के कंपनसेशन होता है, लेकिन following main cause of creeping की बात की जाए, मेन के कॉज जो होता है, एक होता है क्या, ओवर, ओवर, यहाँ पे ओवरलोड कंपनसेशन, यहाँ पे दोनों कंफ्यूज करता है, ध्यान रखें, ओवरलोड कंपनसेशन तो होता ही है, फ्रिक्शन कंपनसेशन भी एग्जिस्ट करता है, फ्रिक्शन कंपनसेशन भी एग्जिस्ट करता है, लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, इस जो मेन ध्यान रखना है, main cause of creeping, main cause of creeping अगर बोलता है इंडक्शन टाइप में, तो इंडक्शन टाइप की अगर बात करता है तो वहां पे होता है ओवरलोड कंपनसेशन। यहाँ पे क्या होता है, ओवरलोड कंपनसेशन के कॉज होते हैं, यानी यहाँ अगर ध्यान रखना एक नो लोड होगा, ध्यान समझना, नो लोड अगर होता है तो नो लोड के कंडीशन में क्या होता है, मेनली वोल्टेज, आपका वोल्टेज लेवल क्या होता है, राइज करता है। नो लोड कंडीशन में ओवर वोल्टेज होता है, तो ओवर वोल्टेज होने के कारण क्या होता है, आपका क्रीपिंग होता है। ओवर वोल्टेज होने के क्या कारण क्या होता है, नो लोड कंडीशन में ही तो क्रीपिंग होता है। ओवर वोल्टेज, वोल्टेज एक लेवल से ज्यादा होने पे क्रीपिंग होता है। तो इससे भी ज्यादा सुटेबल अगर आंसर कहा जाए तो फ्रिक्शन कंपनसेशन होगा, इससे भी ज्यादा सुटेबल आंसर बोला जाए तो फ्रिक्शन कंपनसेशन होगा, इस चीज का ध्यान रहे। चलिए चलिए नेक्स्ट बात मैं करूं, नेक्स्ट बात करूं मैं यहाँ पे, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, creeping error, creeping error many occurs, may occurs in induction type energy meter due to, किसके कारण होता है क्रीपिंग एरर, किसके कारण होता है क्रीपिंग एरर, ध्यान रखेंगे, creeping error may occurs in induction type energy meter, फिर उसी से क्वेश्चन आया है, इसका जवाब देंगे, क्रीपिंग टाइप के एरर किसके कारण होता है। नेक्स्ट जवाब आप लोग देंगे, क्या increase position of brake magnet होता है, क्या in incorrect adjustment of position of shading होता है, या over voltage across the, across the voltage coil होता है, या इंक्रीज द टेम्परेचर होता है, which one is right. So पांच का क्वेश्चन भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, ध्यान रखिए। इससे पहले फ्रिक्शन आया, ओवर वोल्टेज को हमने क्रॉस किया कि नहीं ओवर वोल्टेज नहीं होगा, तो वहां पे क्या होगा, वहां पे था क्या, वहां पे ओवर वोल्टेज नहीं था, वहां पे क्या था, ओवर कंपनसेशन था, है ना। ओवर वोल्टेज एक कॉज हो सकता है, तो इसका जवाब आप लोग दीजिए एक बार। आ, सी सी सी, किसी का बी आ रहा है, देखिए ये सब क्वेश्चन आपको बड़ा फ्रिक्वेंट पता होना चाहिए। सी, किसी का बी, किसी का सी, किसी का बी, और जवाब दीजिए, फटाफट जवाब दीजिए, सबके जवाब आना चाहिए। ये सब क्वेश्चन बड़ा आसान होते हैं। पहला तो नहीं होगा, पहला नहीं होगा, और बताइए, और जवाब दीजिए, पहला नहीं होगा, और बताइए। Next next next, A A, नहीं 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 नहीं, increase incorrect position of braking magnet, नहीं, ये कॉज नहीं हो सकता। और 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 बी पे गया है, बी के इनकरेक्ट एडजस्टमेंट, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, कितना पीछे तुम लोग चल रहे हो, कितना पीछे तुम लोग चल रहे हो।
A B B B target 800 में कितना पीछे चल रहे हो? अब चल रहा है ये, ये किस चीज का सिलसिला चल रहा था? ए का सिलसिला चल रहा है, उसके बाद बी का सिलसिला लगातार खूब चल रहा है। ये क्या है, कहां जा रहे हो तुम? अब सी का सिलसिला शुरू हो गया, क्या है ये? तुम लोग कितने पीछे चल रहे हो? ध्यान रखिए, यहां पे बात होती है ओवर वोल्टेज, है ना, ओवर वोल्टेज। यहां पे क्या होता है, क्रीपिंग एरर। अभी मैंने बताया क्रीपिंग क्या होता है। सबसे पहले क्रीपिंग क्या होता है इस चीज का ध्यान रखना है। क्रीपिंग जो होता है, अगर आपका लोड यहाँ पे लगा था, है ना, लोड लगा था और यहाँ पे आपका एनर्जी मीटर लगा हुआ है, सपोज that यहाँ पे एनर्जी मीटर लगा हुआ है, लोड को अपन सडन हटा देते हैं, लोड को अपन सडन हटा दिए तो ऐसे कंडीशन में ओवर वोल्टेज होता है। यहाँ पे क्या होता है, ओवर वोल्टेज। तो ऐसे कंडीशन में over voltage across the voltage coil या पोटेंशियल कॉइल होने के कारण क्या होता है, आपका क्रीपिंग एरर होता है। ओवर वोल्टेज होने के कारण क्या होता है, क्रीपिंग एरर होता है। तुम लोग कितना पीछे चल रहे हो, मुझे तो इस चीज का आइडिया ही नहीं लग रहा। मैं इसका जवाब दे रहा हूं, उधर ए का सिलसिला चला, फिर बी का चला, ये सी का चल रहा है, कितना पीछे चल रहे हो? एक बार थमने की जरूरत है, एक बार थमने की जरूरत है, क्योंकि सी अभी जवाब आने लगे हैं। अब सबके जवाब सही है, अब सबके जवाब सही है। ओवर वोल्टेज ध्यान रहे, ओवर वोल्टेज, इन चीजों का ख्याल रहे। ओवर वोल्टेज होने के कारण क्या होता है, आपका क्रीपिंग होता है। क्यों? क्योंकि क्रीपिंग होने का मतलब है नो लोड जब कर दे सडन तो भी डिस्क लगातार घूम रहा होता है, तो भी डिस्क लगातार घूम रहा था। उसका रीजन यही है कि करंट तो खत्म हो गया, नो लोड कंडीशन में करंट तो खत्म हो गया, लेकिन इसके क्रॉस वोल्टेज तो है, वोल्टेज थोड़ा राइज करता है, इसके कारण होता है, ठीक है ना। चलिए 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 फटाक से चलिए, क्लियर है। चलिए next question on the screen, next question on the screen, next question का जवाब आना चाहिए, नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब सर स्ट्रे मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाता है, बिल्कुल बिल्कुल जी, ओवर वोल्टेज के कारण स्ट्रे मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाता है। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, आपके स्क्रीन पे है, कह रहा four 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 controlling the vibration, vibration को कंट्रोल करने के लिए of the disc of AC energy meter, AC energy meter के जो एल्यूमिनियम की डिस्क होती है इसके वाइब्रेशन है ना, इसके कंपन, कंपन या ओसिलेशन, ओसिलेशन, कंपन या ओसिलेशन है ना, डैम्पिंग टॉर्क प्रोड्यूस्ड बाय, इसके जो ओसिलेशन वाइब्रेशन इसके डैम्पिंग टॉर्क किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है, एडी करंट के द्वारा, केमिकल इफेक्ट के कारण, इलेक्ट्रोस्टैटिक इफेक्ट या मैग्नेटिक इफेक्ट।
बोलिए किसके द्वारा होता है यहाँ पे, किसके द्वारा होता है? A A A AD AD AD, clear है? एडी। चलिए सबको पता है, सबका जवाब फटाफट आना चाहिए। जवाब आपको पता होता है तो बहुत फास्ट आप जवाब दीजिए। नेहा चौधरी जी ए, चलिए डेमो, बहुत फास्ट आपको जवाब देना पड़ेगा, बहुत फास्ट रिस्पॉन्स देना पड़ेगा। एडी करंट किसके कारण? एडी करंट, ध्यान रखें। और एडी करंट डैम्पिंग और किसमें प्रोवाइड किया जाता है? पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट में। एडी करंट डैम्पिंग किसमें प्रोवाइड किया जाता है? पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट। बिल्कुल Sachin, okay Sachin. Next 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 question on the screen. ये क्वेश्चन आई होप सबको याद होगा, ये क्वेश्चन सबको याद होगा, सीधे ही फॉर्मूला है। ये क्वेश्चन आई होप सबको याद होगा, सीधे ही फॉर्मूला है। यहाँ पे वैल्यू फाइव है, यहाँ पे बीटा है। किसके प्रोपोर्शनल होता है? पावर। पावर किसके प्रोपोर्शनल होता है? कह रहा है a phasor diagram of a loaded voltage V, current in pressure coil IP, आपको पता ही है क्या होता है। Okay, then, uh, current in, uh, the current coil IC show in the figure when an electrodynamometer type wattmeter is used to measure power, the reading of wattmeter will be proportional to, wattmeter की रीडिंग यानी पावर किसके प्रोपोर्शनल होता है? चलिए नेक्स्ट, बिल्कुल पीएमएमसी में होता है। डी, डी बहुतों के C. Good evening, good evening Ravindra Kumar, good evening Saroj. चलिए फटाक से जवाब दीजिए। Amit C, Amit Yadav C, Sanoj Kumar C, Shweta Kumari C, Dinesh Kumar C, Sahil Siddiqui C, Manoj Kumar A. बिल्कुल बिल्कुल बहुतों के जवाब कुछ से कुछ आ रहे हैं, लेकिन ध्यान रखें आपने एक इक्वेशन देखा होगा पावर का ईडी टाइप में सीधे निकलता है वीपी इंटू यहाँ पे आईपी और फाइनली कॉस फाई के प्रोपोर्शनल होता है। ऐसा आपने देखा होगा इक्वेशन, ये बड़ा स्टैंडर्ड इक्वेशन है कि आपका जो होता है ईडी टाइप इंस्ट्रूमेंट में, ध्यान रखें ईडी टाइप इंस्ट्रूमेंट एक नॉन लीनियर डिवाइस होता है। किसके केस में? वोल्टेज, वोल्टमीटर और आमीटर के केस में ईडी टाइप का इंस्ट्रूमेंट नॉन लीनियर होता है। ध्यान रखिएगा नॉन लीनियर होता है, तो बहुत सारी चीजें आपको पता होना चाहिए, बहुत सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। लेकिन ईडी टाइप का यानी इलेक्ट्रोडायनेमीटर टाइप का वाटमीटर कैसा होता है जी? लीनियर होता है। इसका कैसा होता है? लीनियर होता है। इस चीज का आपको बेशक पता होना चाहिए। बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं इस चीजों में, इस चीज का ध्यान दें आपको, इस चीज का बिल्कुल आप लोगों को ध्यान रहे कि ईडी टाइप इंस्ट्रूमेंट का वाट मीटर यानी वाट मीटर कैसा होता है, वाट मीटर कैसा होता है? तो सर लीनियर होता है। क्यों? क्योंकि ये, ये देखिए इसका जो रीडिंग होती है ना वो सीधे प्रोपोर्शनल दिस वैल्यू, यानी ये जो किसके प्रोपोर्शनल होता है, प्रोपोर्शनल थीटा, किसके थीटा, तो यानी P दिखाता है इस पावर का, ये पावर दिखाता है ऑब्वियसली P को, तो थीटा प्रोपोर्शनल टू P होता है, तो लीनियर। ईडी टाइप का वाट मीटर होता है लीनियर, लेकिन ईडी टाइप का वोल्ट मीटर आमीटर होता है नॉन लीनियर। कैसा होता है? नॉन लीनियर। इस चीज का ख्याल रहे।
ठीक है, क्लियर है। तो इसका आंसर क्या होगा, ये तो इसके केस के लिए है, लेकिन सारे इक्वेशन को अगर देखना है तो सारा इक्वेशन होता है यहाँ पे देखिए cos beta into cos phi, यानी इसके साथ cos beta into cos phi, इसके लिए बात की जाए इस तरह के क्वेश्चंस के लिए तो हमारा होगा सी हमारा राइट आंसर। ये फाइनल डेरिवेशन होके निकलता है, जब हम शॉर्टकट मारते हैं तब फाइनल इक्विवेलेंट वैल्यू ये निकलता है, लेकिन उससे पहले डाटा ये रहता है। चलिए next question on the screen, next question on the screen बताइए, बड़ा फेमस क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है, बड़ा फेमस क्वेश्चन, बड़ा फेमस क्वेश्चन है, इसका जवाब देंगे सभी। Next question on the screen ji, eddy damping, वहां पे एडी डैम्पिंग होता है लेकिन लीनियर होता है पीएमसी में, बिल्कुल बिल्कुल। तो वहां पे तो एडी करंट डैम्पिंग तो ऑसिलेशन को कम करता है ना, वाइब्रेशन को कम करता है, लेकिन वहां पे लीनियर स्केल होता है। पीएमएमसी के केस में स्केल लीनियर होता है बिल्कुल, क्योंकि वहां पे पीएमएमसी की अगर बात करोगे, पीएमएमसी की अगर बात करोगे तो थीटा का एक्सप्रेशन निकलता है किसके करस्पॉन्डिंग, या तो वोल्टेज या फिर करंट के रिगार्डिंग, तो लीनियर होता है। चलिए 2000 चंदन सिंह को डायरेक्ट आंसर याद है, चंदन सिंह को बिल्कुल डायरेक्ट आंसर ही याद है, है ना। चंदन सिंह को डायरेक्ट आंसर, बड़ा फेमस क्वेश्चन है, डायरेक्ट आंसर ही याद है, लेकिन क्या ये आंसर सही है, क्या ये आंसर सही है? चलिए आज एक अनाउंसमेंट है, जो भी सबसे पहले इस क्वेश्चन का राइट आंसर देगा मेरे तरफ से मेजरमेंट का कोर्स उसको फ्री मिलेगा। आज जो भी इस कमेंट में पहली बार सही आंसर देगा एक बार में, मेरे तरफ से मेजरमेंट का कोर्स उसको फ्री में मिलेगा, मेजरमेंट का एनिमेटेड फुल्ली कोर्स फ्री मिलेगा। पहला कमेंट जिसका भी मिलेगा मेरे तरफ से इस चीज की गारंटी है। चलिए चलिए जो भी आएगा वो मुझे कॉल कर लेगा, बेशक हम उसको प्रोवाइड करेंगे पूरा मेजरमेंट का एनिमेटेड कोर्स। इसमें जिसका भी पहला कमेंट आएगा राइट आंसर का, इस क्वेश्चन का जो भी राइट आंसर देगा हमारे Engineers Platform के, Engineers Platform के ऐप से, ओके, प्लेटफॉर्म के ऐप पे आपको मिलेगा एमआई मेजरमेंट कोर्स, ओके, एक सब्जेक्ट का फुल्ली एनिमेटेड कोर्स हम उसको प्रोवाइड करेंगे। चलिए दिनेश कुमार, बिल्कुल दिनेश कुमार का पहला जवाब देखने को मिला है। Dinesh Kumar first, Dinesh Kumar is the winner today. आज एक पहला अनाउंसमेंट लगा कि इस टाइप का कर ही देना चाहिए, ठीक है ना। तो दिनेश कुमार को हमारी तरफ से जो हमारा Engineers Platform के ऐप पर मेजरमेंट का जो कोर्स है, ध्यान रखिएगा, मेजर में दिनेश कुमार आप कांटेक्ट कर सकते हो, आपको नंबर दिया जा रहा है 8709631963। इस नंबर पे आप कॉल करेंगे, आपको कोर्स एक्टिवेट करके दे दिया जाएगा मेजरमेंट का एनिमेटेड पूरा कोर्स, ओके, मेजरमेंट का। चलिए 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 दिनेश कुमार, ठीक है, नहीं सर पीएलसी और स्काडा इज चाहिए। दिनेश कुमार बिल्कुल, अगर आपको पीएलसी स्काडा चाहिए तो हम पीएलसी स्काडा प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। पीएलसी स्काडा दिनेश कुमार को ये मिल जाए, आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो बेशक। चलिए चलिए, अब ऐसे क्वेश्चन के आंसर कैसे होंगे, ये लगा सकता है, अब क्या करोगे, तुक्का भी लग सकता है, बिल्कुल लग सकता, पर जिसने दे दिया यही तो होता है लकी ड्रॉ, है ना। हो सकता है कि वो कर सकता, हो सकता है वो जाना, अब ये कैसे तुम कह सकते हो कि तुक्का ही हो सकता है, है ना। चलिए इन्होंने बोला है तो congrats bro, okay demo channel. देखिए क्या होता है, यहां पे बोला है 15 एम्पियर और 30 एम्पियर, है ना, 15 एम्पियर 30 एम्पियर, यहां कितना है 300 वोल्ट और 1600 वोल्ट, 300 वोल्ट और 1600 वोल्ट। इस scale is marked up to पैंतालीस सौ वाट इसको मार्क किया गया है। देखिए एक जो है ए वाट मीटर is marked, एक वाट मीटर को मार्क किया गया है। अगर बात करा जाए तो वाट मीटर को इस तरीके से मार्क किया गया है। करंट की रेटिंग 15 एम्पियर है ना, बटा 30 एम्पियर, मैक्सिमम 30 और मिनिमम 15। वोल्टेज की 300 मैक्सिमम मिनिमम सॉरी बटा 1600 मैक्सिमम ये दिया गया। जबकि it is scale marked, जब इसकी स्केल जो मार्क की गई है, इसकी जो स्केल मार्क की गई है वो कितना की गई है स्केल, इसकी जो मैक्सिमम मार्क स्केल की गई है ये है 4500 वाट, है ना, कितने 4500 वाट, ठीक है। चलिए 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 चलिए, इसका मतलब क्या है, पहले इस चीज को देख लीजिए। इसका मतलब है और meter is connected to 30 ampere and 600 volt. Meter किससे कनेक्टेड है, 30 ampere and 600 volt. The point indicate 2000 watt. कितना इंडिकेट कर रहा है जी, 2000 watt. The actual power in the circuit. अब ध्यान से समझिएगा, जब यहां पे इसकी स्केलिंग कितनी है, देखिए किससे कनेक्ट है, 330 क्रॉस 30 क्रॉस 600, 30 क्रॉस 600, तो टोटल कितना हो जाएगा, टोटल कितना हो जाएगा, किससे कनेक्ट है, 30 क्रॉस 600, तो यहां पे हो गया आपको 18 और कितने जीरो हो गए, 18 क्रॉस 3 जीरो आ गए, इतना हो गया है ना। ये कनेक्ट है टोटल इतने से कनेक्टेड है, जो पावर का रेटिंग कितना इतना, इसको कितना रीड कर रहा है, जब होना चाहिए था 18000 वाट है ना, यहां पे कितना होना चाहिए 18000 वाट, और यहां पे दिया कितना है टोटल 2000 वाट, कितना दिया हुआ जी 2000 वाट रीड कर रहा है और इसमें 4500 ये दिया हुआ है, पर इस चीज को ध्यान रखें, ध्यान से समझिएगा एक बार। दिया कितना है 4500 वाट, दिया कितना है मैक्सिमम 4500 वाट, उसके करस्पॉन्डिंग ये मैक्सिमम स्केल कितना है, यदि मैक्सिमम ये जो दिया हुआ है वो स्केल कितना है, ये 18000, और ये दिया है उसका मैक्सिमम पे कितना, ये मैक्सिमम पे जा रहा है इसके रेटिंग के अकॉर्डिंग, तो आप कितने पे जाओगे इसके रेटिंग के अकॉर्डिंग, आपको कि सर इसके रेटिंग के अकॉर्डिंग मैं जा रहा हूं 18000 वाट पे, 18000 वाट पे, ठीक है ना। लेकिन कितना ये बोला है, ये बोला है साढ़े चार हजार वाट। ये वाला जब इससे कनेक्ट होता है तो यहाँ कितना रीड कर रहा है साढ़े चार, मतलब कितना गुना मल्टीप्लाई हो रहा है, कितना गुना मल्टीप्लाई हो रहा है चीजें का। अट्ठारह हजार को कितना रीड कर रहा है साढ़े चार हजार, अट्ठारह हजार को वाट को कितना रीड कर रहा है जी साढ़े चार हजार। तो कितना टाइम स्केलिंग की जा रही है, स्केलिंग कितना की जा रही है, तो आपको कि सर स्केलिंग तो अठारह हजार को ये कर रहा है कितना, अठारह हजार को बेचारा कर रहा है पैंतालीस सौ, तो कितना गुना ज्यादा है एक्चुअल में होना चाहिए था। तो इसको चार ये पैंतालीस सौ से भागा दे दोगे तो पैंतालीस गुना नौ, चार गुना ज्यादा, जो भी रीड करेगा उसका चार गुना ज्यादा। जब ये रीड कर रहा है दो हजार, जब ये वाट मीटर, ये वाट मीटर रीड कर रहा है दो हजार, जब ये वाट मीटर रीड कर रहा है दो हजार, तो स्केलिंग कितना गुना से एक्चुअल होना चाहिए, एक्चुअल कितना होना चाहिए, चार गुना से बढ़ जाना चाहिए। एक्चुअल कितना, चार गुना से। क्वेश्चन को फिर से समझिए, क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है, बच्चे कंफ्यूज करते हैं लगातार, ध्यान से समझिएगा। तो चार गुना से स्केलिंग से बढ़ गया, इसका मतलब दो हजार तो इसकी रीडिंग देख रही है, और स्केलिंग एक्चुअल, एक्चुअल में वो कितना बढ़ाएगा जी, चार गुना बढ़ा देगा, चार गुना, तो वैल्यू कितना हो गया आठ सौ, वैल्यू कितना हो गया दो हजार दिया है क्या, दो हजार दिया है, दो हजार दिया है तो दो हजार गुना चार आठ हजार, आठ है। बड़ा फेमस क्वेश्चन है, बहुतों को याद ही रहता है ऐसा question. So D is your right answer, so D is your right answer, clear. RSEB में डिप्लोमा क्या है, rseb में डिप्लोमा, ठीक है। One more chance sir, Chandan Singh, one more chance, चलो देखा जाएगा, पर यहाँ पे चीजें क्लियर होनी चाहिए। मेरे अकॉर्डिंग है कि चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए कि किस तरीके से होता है। कह रहा है ये रेटिंग है तो इसके अकॉर्डिंग रेटिंग को देखा जाए तो ये बेचारा साढ़े चार, जहां पे मैक्सिमम रेटिंग है, ध्यान समझिएगा, जहां पे मैक्सिमम रेटिंग मापने पे जो वैल्यू दिया हुआ है उसको गुना करने पे हो रहा है अठारह हजार, उसको बोल रहा है वाट मीटर उसको पैंतालीस सौ माप रहा है, अठारह हजार को वाट मीटर पैंतालीस सौ माप रहा है, इसका मतलब कितना गुना मापना चाहिए था उसको, चार गुना और स्केलिंग है। जो चीज अगर पैंतालीस सौ है उस एग्जैक्ट में हो रहा है कितना अठारह हजार, अब माप रहा है पैंतालीस सौ, तो चार गुना स्केलिंग हुआ कि नहीं, पैंतालीस गुना चार अठारह हजार हो गया। तो जो भी अगर दो ही हजार माप रहा है, अगर वाट मीटर दो हजार माप रहा है, इसका मतलब रियल में कितना होगा, चार गुना से बढ़ाइए तो दो हजार गुना चार कितना हो गया आठ हजार, दो हजार गुना चार गुना आठ हजार। क्लियर है चीजें, तो वही चीजें बोल रहा है। तो ये हो गया आपको final eight hundred, sorry final eight thousand watt. D is your right answer. क्या है comment, once more chance, logic बताओ दिनेश भाई, चलो कोई नहीं, एम इंटू फोर, ठीक है, साइड में आ ना दिख रहा, कोई बात नहीं, साइड में कहाँ नहीं दिख रहा जी। अच्छा अच्छा चलो आ, इसको हम करेंगे, कंपनसेट करने की कोशिश करेंगे। मोहित कुमार डिप्लोमा में sir brother last year diploma allow नहीं था rseb में, नहीं था अब तक rseb में तो अलाउ नहीं था, पर उम्मीद है कि डिप्लोमा में भी कर दे। वैकेंसी ऐसे ही कम देखने को मिलता है तो गवर्नमेंट का अपना मन है। अरे डिप्लोमा अलाउ कर दे, नाम अलाउ कर दे, ये तो गवर्नमेंट का अपना मन है ना। ऐसा कोई आ, आ, संविधान में तो नहीं लिखा हुआ डिप्लोमा को कभी अलाउ नहीं करना है, ऐसा नहीं है। गवर्नमेंट अपने अपने अकॉर्डिंग है। एक बार जाके जयपुर में आप लोग कर दो हंगामा, वहां पे देखो क्या क्या हो जाता है। तो जाके करने की बात है। एक बार है किसकी गवर्नमेंट है, क्या कर रहा है, इस पे बहुत मैटर करता है, हंगामा होता है। अभी ये भी था बाहरी वाला को सब 10% से ज्यादा नहीं देना चाहिए। अब तक जनरल में बाहरी फाइट करते थे राजस्थान rseb में, लेकिन अभी ये भी था कि 10% ही, 10% ही बाहरी क्या हो, अलाउ हो। इसकी भी बड़ी जोर जोर से चल रही थी पिछले बार के स्ट्राइक में, जो इससे पहले I hope छह महीना एक साल पहले जो स्ट्राइक हुई थी बड़ी जोर शोर से चल रही थी, तो क्या पता वो भी लागू करे। लेकिन अब तक जनरल में बाहरी सारा अलाउ है। अगर जनरल की 100 सीट है तो बाहर के लिए और राजस्थान के जनरल कैटेगरी सबके लिए इक्वल है। चलिए मैं बात करूं सर, इंग्लिश में 1600 है इसीलिए कंफ्यूज थे, 1600। अच्छा चलिए चलिए, अमेजिंग टेक ये लाइनिंग दे दिया था, अच्छा 1600 दिया था इसीलिए कंफ्यूज थे। चलिए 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 चलिए, तो एक मौका और मिलेगा ऐसा है तो sir SSC JE time table please share me. चलिए टाइम टेबल भी शेयर किया जाएगा आप लोगों को सर, इस बार हो सकता है, शायद इस बार हो सकता है। चलिए चीजें क्लियर है, चलिए बिल्कुल क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए next question on the screen, next question on the screen. Question क्या कह रहा है इसका जवाब देंगे। कह रहा है the moving coil in a dynamometer wattmeter is, the moving coil in a dynamometer wattmeter is connected, क्या होता है बताइए, क्या होगा बताइए। Which one is right, which one is right? Chandan Singh B. UPPCL जो इलेक्ट्रॉनिक्स में ITI से भरा उसके लिए काम कल हो सकती है ये क्लास। अरे ITI का कोर्स आएगा हमारे पास, ITI की कोर्स आएगी, ITI जितना लाइनमैन वगैरह होती है उसकी कोर्स आएगी। हिंदी मीडियम में डिप्लोमा का कोर्स आने वाला है, हिंदी मीडियम में सेमेस्टर का कोर्स आने वाला है, ठीक है, सेमेस्टर का आपका कोर्स आने वाला है, यूपी बिहार झारखंड वेस्ट बंगाल इन सब का, ठीक है। आने वाले दिनों में आपको देखने को मिलेगा कि हम चाहते हैं कि सेमेस्टर का बच्चा क्यों बीटेक डिप्लोमा कंप्लीट करता है, फिर आके कोर्स खरीदता है, एक साल और बर्बाद करता है, फिर किसी और चीज में फंसता है तो दो साल और खराब करता है, है कि नहीं। तो हम चाह रहे हैं कि ना ड्यूरिंग बीटेक और डिप्लोमा एंजॉय करते हुए चीजों को पढ़े तो ज्यादा बेहतर होगा, ठीक है ना, इस चीज का ध्यान रहे।
चलिए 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 चलिए, B across the supply, the moving coil in a dynamometer type. Obviously dynamometer type की अगर बात की जाए तो एक करंट कॉइल होता है और दूसरा क्या होता है, मूविंग कॉइल, है ना। एक होता है मूविंग कॉइल, पोटेंशियल कॉइल, है ना। तो करंट कॉइल क्या होता है हमेशा मोटा, और ये क्या होता है पतला। ये होता है हमेशा मोटा, ये क्या होता है जी हमेशा मोटा, और ये क्या होता है पतला। तो ऑब्वियसली क्या कर रहा है द मूविंग कॉइल, तो मूविंग कॉइल तो ये है, यही घूमता है, तो पॉइंटर ये को लेके यही घूमता है। तो ऑब्वियसली अक्रॉस द सप्लाई, ये कैसे सप्लाई अगर यहाँ से दोगे, सप्लाई अगर यहाँ से दोगे तो सप्लाई के क्रॉस कनेक्ट होता है, सप्लाई के क्रॉस कनेक्ट होता है। So B is your right answer, so B is your right answer. बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। कौन भारी होता है? करंट कॉइल। क्यों? क्योंकि करंट कॉइल मोटा होता है। मोटा क्यों रखा जाता है? ज्यादा करंट गुजारना है, किससे होके? लोड से। तो लोड से ज्यादा करंट गुजारेंगे तो करंट कॉइल का मोटा रखना पड़ेगा, करंट कॉइल को मोटा रखना पड़ेगा। तो ये सब भी चीजें होती है। बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं। कौन हाईली इंडक्टिव होता है? इलेक्ट्रोडायनामीटर टाइप हाईली इंडक्टिव होता है या इंडक्शन टाइप वाले में हाईली इंडक्टिव होता है, किसमें रेजिस्टिव होता है? लास्ट टाइम क्वेश्चन भी हमने देखा था। पीडब्ल्यू में स्कोप गवर्नमेंट ने निकाली है। अरे मैकेनिकल का भाई मुकेश, तुम क्या कर रहे हो मुकेश? मैकेनिकल प्रोडक्शन के लिए भी सीपीडब्ल्यूडी में क्या क्या है, सीपीडब्ल्यूडी की बात देखी जाएगी। चलिए next question on the screen, next question on the screen. बदल गया क्या क्वेश्चन? बदल गया। चलिए कह रहा है द मूविंग कॉइल, कह रहा है the moving coil in a dynamometer wattmeter is connected. अरे ये तो क्वेश्चन वही है। चलो next question on the screen, next question, the 3 wattmeter method of a power measurement can be used to measure power in dice. क्या होगा इसका सही जवाब देंगे आप लोग। रेजिस्टेंस कम हो जाता है, इसमें रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, इसमें कहां से रेजिस्टेंस कम हो जाएगा जी? कितना पीछे चलते हो समझ नहीं आ रहा है, यहाँ पे देखना पड़ेगा, कनेक्टिविटी के कुछ इशू हैं अभी। रेजिस्टेंस, अच्छा चलिए जवाब आने लगे हैं, B A B A B. चलिए ए बी ए बी का बात ऐसा क्या है जी? देखो ऐसे क्वेश्चन में कोई गलती नहीं करना चाहिए। अगर आपका थ्योरी कॉन्सेप्ट मेजरमेंट का अच्छा है तो जो आज के क्वेश्चन कर रहा हूं ना उसमें किसी की गलती होने की कोई चांस नहीं है कहीं भी। इससे पहले वाला थोड़ा न्यूमेरिकल टाइप, टाइप था, लेकिन इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और आई होप इससे रिलेटेड मैं और क्वेश्चन नहीं करा के कुछ आगे मूव करूंगा, कुछ आगे मूव करूंगा और इस पे बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल मैं आप लोग को थमा दूंगा, या हो सकता है कि आपके टेलीग्राम पे मिल जाएगा, Engineers Platform टेलीग्राम पे जुड़ जुड़े रहेंगे। ए आंसर ठीक है। 3 वाट मीटर मेथड कह रहा है और power measurement can be use to measure power in.
क्या वो बैलेंस एंड अनबैलेंस दोनों के लिए है, सिर्फ बैलेंस के लिए है, none of these option unbalance के लिए। अरे थ्री वाट मीटर मेथड तो सभी को मापेगा, चाहे बैलेंस हो या अनबैलेंस हो, बैलेंस हो या अनबैलेंस हो, चीजें ध्यान रहे। थ्री वाट मीटर मेथड चाहे बैलेंस हो या अनबैलेंस हो। अभी क्वेश्चन कई क्लियर करा देता हूं, आई होप क्लियर रह जाएगा। सुनिए, so A is right, A is right. Next समझिएगा, अगर अनबैलेंस हो तो मिनिमम वाट मीटर कितनी चाहिए, दो। अगर सिस्टम का लोड अनबैलेंस हो तो मिनिमम वाट मीटर कितना चाहिए, दो मिनिमम। अगर लोड अनबैलेंस हो, चीजों का ध्यान से, अगर लोड अनबैलेंस हो तो मिनिमम चाहिए दो। अगर बोलता है लोड बैलेंस है तो मिनिमम वाट मीटर कितना चाहिए, एक। अगर लोड बैलेंस हो तो थ्री पावर को मेजर करने के लिए सिर्फ एक वाट मीटर भी काफी है। अब ध्यान रखिए, और कहता है कि अगर लोड अनबैलेंस हो, कई सारी चीजें हैं जिसको समझ लीजिए। अगर लोड अनबैलेंस है तो maximum number of watt meter कितनी नीड हो सकती है। अगर three power, three phase power को, पावर को मेजर करना है, थ्री फेज के पावर को मेजर करना है तो लोड अनबैलेंस है तो maximum number of watt meter कितनी चाहिए, तब भी तीन, तब भी क्या होगा, दो मिनिमम तो मैक्सिमम तीन। अब कहता है लोड अनबैलेंस है, लोड क्या है, अनबैलेंस और बैलेंस दोनों है, तो maximum number of watt meter कितना चाहिए थ्री पावर फेज पावर को मापने के लिए, तब भी तीन, है ना। तो ये सब चीजें कंफ्यूजन दूर होना चाहिए। चलिए, हुई थी ये क्वेश्चन। चलिए चलिए चलिए, next question on the screen. एकदम सही जवाब देगा इसका, बहुत फास्ट इसका जवाब देगा, बहुत फास्ट इसका जवाब देगा सब कोई, बहुत फास्ट जवाब देगा इसका, बहुत फास्ट जवाब देगा इसका। डी डी डी। चलिए, Chandan Singh D, Arvil Yadav ji D, Chandan Singh D, Arvil Yadav ji ji D, Sanoj Kumar Sahu D D D. बहुत सिंपल क्वेश्चन था। अरे B, Ankur Kumar B, post box office, ये एक मेथड है, ये एक मेथड है, ठीक है ना। तो ये बी नहीं, बी नहीं, डी। चलिए मोस्टली का जवाब सही है। So D is your right to watt meter method किससे मापते हैं जी, पावर को मापते हैं। ये क्या करता है जी, पावर मेजरमेंट के लिए, ठीक है ना, गलती नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, ये गलती है, ठीक है ना। चलिए next question on the screen. फिर कुछ बढ़िया मामला आ सकता है, फिर कुछ बढ़िया मामला आ सकता है, एकदम अटेम्प्ट ध्यान से करना है। इस बार बारी होगी पीएलसीएस काडा की।
जो सही जवाब देगा, अभी नहीं, आने वाले टाइम में क्वेश्चन, जो सही टाइप कर देगा बहुत फास्ट, उसको मिलेगा एक पीएलसीएस काडा का कोर्स जो आज ही लॉन्च हुआ है। सिर्फ पीएलसीएस काडा का एक कोर्स जो आज ही लॉन्च हुआ है, इस चीज का ध्यान रहे। अभी नहीं बोल रहा हूं, जब मैं बोल दूंगा तब समझना, लेकिन अभी नॉर्मल क्वेश्चन करिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है, the creeping is observed in, creeping is observed in, creeping को किसमें ऑब्जर्व किया जाता है, क्रीपिंग को किसमें ऑब्जर्व किया जाता है? C C C C C C energy meter किसमें होता है जी? क्रीपिंग किसमें होता है? एनर्जी मीटर। इसमें तो कुछ था ही नहीं, तो फिर इसमें तो कुछ भी नहीं है। चलिए आएगा प्राइज वाला एक और क्वेश्चन आएगा, इंतजार कीजिए। The disc of domestic supply energy meter is made of, किसका बना होता है? व्हिच ऑफ द मटेरियल, किसका बना होता है, किसका बना होता है, किसका बना होता है? बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, सब जवाब देगा। Energy meter D C C C aluminium का, बिल्कुल सबके सही जवाब है, सबके बिल्कुल सही जवाब है, सबके बिल्कुल सही जवाब है, सबके बिल्कुल। अब एकदम अलर्ट रहना, अलर्ट रहना, क्वेश्चन आएगा, अलर्ट रहना, बिल्कुल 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 एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम। चलिए चंदन सिंह, सब बिल्कुल सही है। Next question on the screen, ये क्वेश्चन बनाएगा, ये क्वेश्चन बनाएगा, जो बनाएगा उसको मिलेगा। अब ये सी किस चीज का चल रहा है भाई, सी किस चीज का चल रहा है? ऐसे काम नहीं चलेगा, ऐसे काम नहीं चलेगा। क्वेश्चन टाइप करेगा 18 का क्या है, जो भी सही आंसर देगा वो ये लिखेगा 18 का आंसर क्या है, ऐसे टाइप करके यहां भेजेगा। 18 का क्या आंसर है वो टाइप करेगा, वो टाइप करेगा। बात नहीं बनी है इस बार, चलिए बात नहीं बनी है, बात नहीं बनी, मामला गड़बड़ा गया है। मैं पूछूंगा आगे आने वाले क्वेश्चंस के बारे में और सब एकाएक जवाब देगा, ठीक है ना, सब एकाएक जवाब देगा। नेहा चौधरी, चलिए चलिए चलिए, बी डी, अरे बहुत कोई गलत कर रहा है जी, क्यों गलत कर रहे हो तुम लोग? ये क्वेश्चन आई होप पहले रिपीट हो चुका है सर। ये ये हुए हैं, हाँ ये हुए हैं, इसीलिए इस पे ध्यान नहीं देना, ये ऑलरेडी हुआ है। क्या बोला है जी क्वेश्चन में? के का मान कितना दिया हुआ है जी? 600। के का मान कितना दिया हुआ है? 600। नेक्स्ट बोला है परिक्रमा यूनिट है, ठीक है, प्रति यूनिट है। प्रति यूनिट कहने का मतलब क्या है? के का मान होता ही है number of revolution, number of revolution per kilowatt hour, यानी किलोवाट आवर किसके बराबर है? ये एक यूनिट के बराबर है, है ना, एक यूनिट के बराबर, तो यूनिट ठीक है। वो 20 सेकेंड, टाइम कितना दिया है आपको? 20 सेकेंड, ओके। बस एक सेकेंड के लिए देख लेते हैं, अगर किसी को नहीं पता होगा तो। रिवोल्यूशन कितना है जी? रिवोल्यूशन है 5। तो बोल रहे हैं भार, लोड क्या है, भार किस सेंस में निकालना है? किलोवाट के सेंस में। भार किस सेंस में निकालना है? किलोवाट। इसका मतलब है के का फॉर्मूला जो होता है number of revolution, number of revolution per kilowatt hour, kilowatt hour. अब देखिए यही भार निकालना है, ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है। अब समझिए टाइमिंग वो दे दिया, ये भी दे दिया है, और ये भार है नहीं निकलेगा, ये भार है नहीं निकलेगा, बिल्कुल निकलेगा, बिल्कुल निकलेगा। तो कोई कहेगा के का मान है सर 600, के का मान है 600, रिवोल्यूशन का मान है 5, किलो वाट को रहने देते हैं सर, और आवर कितना है जी? सेकेंड में, आवर को बदलना पड़ेगा, बच्चे कंफ्यूज करते हैं। जो बहुत तेजा है, जो बहुत बढ़िया ब्रिलियंट स्टूडेंट है, वो ऐसे क्वेश्चन को कुछ मानता ही नहीं, लेकिन जो नहीं पढ़ा है ठीक से, उसको आ, मीटर कांस्टेंट के बारे में बहुत अच्छे से नहीं पता है, तो क्वेश्चन फंसा जाता है उसको, वो बहुत टाइम लगा लेगा सॉल्व करने में। इस चीज का ख्याल रखना है। अब 20 सेकेंड है, 20 सेकेंड को क्या करेंगे जी? 20 सेकेंड को पहले तो मिनट में बदलेंगे तो 60 से भागा, फिर और घंटे में बदलना है तो क्या करेंगे, और 60 से भागा। तो बताइए यहाँ पे किलोवाट कितना यूनिट हो जाएगा, ऑटोमेटिक पता चल जाएगा। 5 को डिवाइड दे दीजिए किससे, 600 से, और, और यहाँ पे 20 तो रहबे करेगा और ऊपर 60 गुना 60। क्या ये दिखता नहीं क्या उतना कॉर्नर पे दिख जाना चाहिए, है ना। तो दो जीरो इसी के लपेट लो, काम हो जाएगा। दो जीरो इसी का लपेटो। चलिए और क्या बच गया जी, फिर बच गया छप्पन तीस गुना छः बचेल है, और तीस में जो जीरो कट गया है ना। अब यहां से दो से काटोगे तो तीन से कटेगा, तीन दूनी छः, इसका मतलब क्या हो गया यहाँ पे वैल्यू कैलकुलेट करो फाइनली कितना होगा किलो वाट आवर में 600, और टोटल अगर करते हैं तो यहाँ ध्यान रखिएगा आपका थ्री बटा टू, इसका मतलब one point five, one point five, so one point kilo watt hour. ध्यान रखिएगा ऐसे क्वेश्चन बच्चे लगातार कंफ्यूज कर जाते हैं। अब देखते हैं क्या नेक्स्ट जो है हमारा, क्या वो ऑफर वाला क्वेश्चन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। आज सोचता हूं कि आज कुछ कर दें, कुछ देख लें हम। इस क्वेश्चन का जो भी जवाब देगा, इस क्वेश्चन का जो भी जवाब देगा पीएलसी स्काडा का एक कोर्स उसको मिलेगा। चलिए आज इसको एक और जवाब, इस क्वेश्चन का जवाब जो भी देगा पहले, इस 19 का जो भी जवाब पहले देगा उसको मिलेगा पीएलसी स्काडा का एक। अब इसको ये क्या है, दब गया है, अब इसे हटाते ही क्वेश्चन उठ जाएगा, हम कुछ नहीं बोलेंगे। 19 का C, crimping at no load. Chandan Singh ji बाजी मार गए हैं, चंदन सिंह बाजी मार गया है। रोशनी पिछड़ गई थोड़ा सा। सनोज सनोज सनोज, बड़ा फास्ट किसी ने जवाब दे दिया। चंदन सिंह आपको नंबर पता होगा, आप उस नंबर पे कॉल करेंगे पीएलसीएस कार्ड आपको मिल जाएगा। उस नंबर पे कॉल करेंगे पीएलसीएस कार्ड आपको मिल जाएगा। चलिए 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 फटाक से, बहुत एक्टिव है, बहुत एक्टिव है। चलिए 19 की सी, बहुत सिंपल क्वेश्चन था लेकिन लगा कि एक कर दिया जाए। चलिए चलिए चलिए, इस बहाने भी थोड़ा सा एंटरटेन हो जाओ। चलिए चलिए चलिए, सबके सी आ रहे हैं, एकदम सही जवाब थे, लेकिन किसने कितना फास्टली दिया। अब हटाते ही क्वेश्चन हट जाएगा, ठीक है ना। तो टू हॉल किए जाते हैं किस पे, एल्यूमिनियम डिस्क पे, किसको खत्म करने के लिए? No please sir, Chandan Singh, ठीक है ठीक है, चीजें क्लियर है, ओके ओके चंदन जी। चलिए चलिए, ये आपका बड़प्पन है, क्लियर। इजी तो था ही, इजी तो था ही। चलिए चलिए आगे बढ़ जाएगा, इजी है तो आगे बढ़ जाएगा। Eliminate the crimping on no load, ठीक है, क्रिपिंग को दूर करने के लिए किस कंडीशन में, नो लोड कंडीशन में। डेमो चैनल सर मैं भी चंदन सिंह हूं, तो अब डेमो ऐसे नाम बदल बदल के रखोगे तो कभी घाटा भी पड़ जाएगा। चलिए, कब बहुत जगह फायदा मिलता है तो बहुत जगह घाटा भी हो जाएगा। चलिए चलिए चलिए, next question on the screen, next question on the screen, फटाफट करिए, फटाफट करिए। Next question on the screen.
नो, नंबर मांग रहा है सर। ओके ओके, मुझे लगा कि ये बोल रहा है कि सर रहने दो, बहुत ज्यादा हो गया है ना। चलिए चलिए next question on the screen. Number तो आपका ऑलरेडी स्क्रॉल पे घूम रहा है जी, स्क्रॉल देख लो कभी, स्क्रॉल कभी देख लिया करो तुम लोग, तुम ही लोग के लिए स्क्रॉल लगा रहता है। चलिए चलिए नंबर 8709631963। In phantom loading, phantom loading, चलिए क्या जवाब है? D, D 20 C, the reduced loss in low current and pressure coil, the absence of load. 21 का क्वेश्चन है, 20 का जवाब दे रहे हो, बताओ। 21 आ गया अब। आलोक डी, चलिए डी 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 डी, बिल्कुल बिल्कुल, चलिए डी, चलिए डी जवाब दीजिए फटाफट, जवाब दें फटाफट, जवाब दें एक बार फटाफट। डी आ रहा है किसी का, कुछ आ रहा है, जवाब दें। 21 का डी। ए दीपक नहीं, ध्यान से, ध्यान से, है ना, ध्यान से। फैंटम होता है, फैंटम मतलब होता है आभासी, काल्पनिक। फैंटम का मतलब होता है आभासी, काल्पनिक, कुछ इस टाइप का है ना, जो ना हो। तो नो लोड कंडीशन में भी फैंटम लोडिंग के अरेंजमेंट होता है। ये वी नहीं होगा, यहाँ पे वी नहीं होगा, ठीक है ना। तो ध्यान रखिए, the phantom loading arrangement energy consumption in the calibration, okay, calibration के दौरान testing of watt meter, testing of watt meter जो होता है इज रिड्यूस बिकॉज, किसके कारण घटता है? The absence of load in the test set, the absence of load in the test set. इन चीजों का ध्यान रहे, इन चीजों का ध्यान रहे। So D is your right answer, so D is your right answer. Phantom loading होता है आभासी भार। फैंटम लोडिंग क्या होता है? आभासी भार। ऐसे कंडीशन में क्या होता है आपका, जो टेस्टिंग होती है फैंटम लोडिंग बोला जाता है, बिना लोड लगाए टेस्टिंग की जाती है, तो यहाँ बोलता है फैंटम लोडिंग, उसमें रिड्यूस होता है। क्या होता है आपका कैलिब्रेशन में वाट मीटर टेस्टिंग में एनर्जी का कंजम्पशन जो होता है वो रिड्यूस हो जाता है। एनर्जी का कंजम्पशन होता है ड्यूरिंग फैंटम लोडिंग, क्या होता है वो रिड्यूस हो जाता है। वो कब होता है? Absence of loading of the test set. जब ल-, आपका लोड जो होता है वो एब्सेंट रहता है टेस्ट सेट के दौरान, तो ऐसे कंडीशन में एनर्जी कंजम्पशन क्या होता है, रिड्यूस होता है, घट जाता है, ये कहता है यहाँ पे। चलिए ठीक है, चलिए next question on the screen, next question on the screen.
चलिए next question on the screen. चलिए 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 next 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 next. A dynamometer type wattmeter can be used, can be used on, किस पे डायनामोमीटर टाइप किस पे बताइए बताइए। 22 का डी, 22 का डी, 22 का डी, 22 का डी, बड़ा सिंपल है, एसी और डीसी दोनों में। और induction type, induction type only AC में, इंडक्शन टाइप ओनली एसी में। चलिए चलिए बिल्कुल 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 बिल्कुल, फटाक से आगे बढ़िए, फटाक से आगे बढ़िए, फटाक से आगे बढ़िए। An automatic power factor controller can not achieve, automatic power controller जो होता है वो अचीव नहीं कर सकता है। क्या ऐसा अचीव नहीं कर सकता? क्या अचीव नहीं कर सकता? क्या अचीव नहीं कर सकता? An automatic power factor controller can not achieve. पीछे चल रहे हो, पीछे चल रहे हो तुम लोग, चलिए पीछे चल रहे हो। तेईस का ए, अरे automatic power factor controller can not achieve. देखो वोल्टेज कंट्रोलर पॉसिबल है, केवीआर पॉसिबल है, किलोवाट नहीं पॉसिबल है, power factor control improvement possible है, जो रियल पावर है उसको एब्जॉर्ब करना पॉसिबल है। So, so your right answer is kilowatt control. Kilowatt मतलब ट्रू पावर कंट्रोल, किलोवाट मतलब ट्रू पावर कंट्रोल करना। इट इज एन, क्या कह रहा है, an automatic power factor controller can not achieve, नहीं अचीव कर सकता। रियल पावर जो कंजम्पशन होगा उसको कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल, ठीक है। चलिए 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 चलिए, so C is your right answer. चलिए चलिए सी, चलिए सी, सी, ओके, इन चीजों का ख्याल रहे। Next, next question on the screen, फटाफट आगे बढ़िए। An electrodynamometer type wattmeter, the current coil is made fix. I hope question repeat है। क्वेश्चन पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट होता है ना जी, पावर फैक्टर को इंप्रूव करने के बहुत सारे टेक्निक है, एक नहीं, पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट की तो बुक आती है, पावर फैक्टर इंप्रूव करने के बहुत सारे टेक्निक है। चलिए Parveen Chauhan D, both coils are movable. अरे ये कैसा है?
ए अमेजिंग टेक सी, अरे ये किस चीज का जवाब दे रहे हो? ए सी, इतना आसान क्वेश्चन का जवाब। 24 का ए, 24 का ए, गुड, 24 का ए। करंट कॉइल क्या होता है जी? फिक्स। अब पोटेंशियल कॉइल ना होता है, मूव करता है। करंट कॉइल हमेशा क्या होता है? फिक्स होता है, ये फिक्स होता है। और ये वाला जो कॉइल होता है ये मूवेबल होता है। ये क्या होता है? मूवेबल। ये क्या होता है? मूवेबल। इन चीजों का ध्यान रखिए, ये क्या होता है? मूवेबल होता है। चलिए चलिए ध्यान रखिएगा आज के अल्टरनेट में अभी आपका जो होता है ना, ध्यान से समझिएगा एक चीज और, एक चीज और ध्यान से समझिएगा। आपका टीटी, टीटीएस अल्टरनेट में, टीटीएस के अल्टरनेट में आपका क्या चलता है? प्रैक्टिस। क्या चलता है? प्रैक्टिस। और अब से Monday, Wednesday and Thursday alternate में क्या चलेगा? इस अल्टरनेट में क्या चलेगा? आपका सर्किट सागर चलेगा। क्या चलेगा? सर्किट सागर, सर्किट सागर चलेगा। और ये प्रैक्टिस चलता है, ये प्रैक्टिस चलता है। इन चीजों का ध्यान रखना है, यहाँ पर ये दो चीजों का ख्याल रखना है, दो चीजों का ख्याल रखना है। चलिए चलिए चलिए, दो चीजों का ख्याल रखना, आप ध्यान रखना है। इसका राइट आंसर ए है। चलिए एक और चीज मैं बता दूं यहाँ पे, ये Practice-set जो लाइव चलता वो रहेगा, है ना। और सर्किट सागर की जहां तक बात ये, ये थ्योरी रहेगी, इसकी थ्योरी रहेगी। और ये पूरा सर्किट नहीं कराऊंगा, उन टॉपिक को पकड़ूंगा जैसे आपको बहुत कंफ्यूजन होता है, जिसके अंदर क्या होता है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है। लाइक परमिटिविटी, परमिएबिलिटी में क्या डिफरेंस होता है, इंडक्टर के सर्किट कैसे सॉल्व होते हैं, कैपेसिटर के सर्किट कैसे सॉल्व होते हैं, रेजिस्टेंस के कुछ कॉम्प्लेक्स सर्किट कैसे सॉल्व होंगे। आगे रिजोनेंस में पैरेलल सीरीज सबको पता होता है, पैरेलल रिजोनेंस में जो टफनेस आती है वो बच्चे नहीं कर पाते, उसके क्वालिटी फैक्टर, बैंडविड्थ, है ना, सेलेक्टिविटी को रिलेशन में लाना, किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं वहां से क्वेश्चन को उठाऊंगा। मैग्नेटिक सर्किट में कुछ ऐसे होते हैं, तीन वाइंडिंग दे देता है उस क्वेश्चन नहीं सॉल्व होता, वो क्वेश्चन उठाएंगे, वो वो सेक्शन उठाएंगे जो आपको टफ लगता है। एंड अनदर क्वेश्चन एग्जाम में कम पूछते पर कॉन्सेप्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, वो चीज हम देखेंगे ट्रांजिएंट। ट्रांजिएंट मैं पूरा पढ़ाऊंगा आप लोगों को, जो कॉन्सेप्ट वाइज बहुत इंपॉर्टेंट है। SSC JE की बात करो तो कहोगे सर टाइम में क्वेश्चन पूछता है एक नंबर का, लेकिन ट्रांजिएंट का कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रांजिएंट अच्छा होगा तो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत अच्छा होगा, ट्रांजिएंट अच्छा होगा तो सर्किट थ्योरी बहुत अच्छा होगा, बेसिक कॉन्सेप्ट समझ पाओगे, इंडक्टर कैपेसिटर को बहुत अच्छे से समझ पाओगे, मशीन भी आपका बढ़िया रहेगा। चलिए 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 चलिए, डिजिटल विकास सर नहीं पढ़ाएंगे क्या अब? डिजिटल तो उन्होंने बोले खत्म हो गया ना डिजिटल। एक सेकेंड, PC is movable. Vikas sir का डिजिटल खत्म हुआ ना, एक सेकेंड, आप लोगों ने सर तो बोल रहे थे कंप्लीट करवा दिए। हाँ एक सेकेंड पहले बात कर लो, व्हाट अबाउट डिजिटल? उन्होंने बोला कि सर कंप्लीट तो हो गया है। हाँ दीपक बोलो बोलो बोलो, सर तो बोले सर कंप्लीट हो गया है। बिल्कुल सर्किट सागर का अलग से प्लेलिस्ट बढ़ेगा। बोलता ही कोई आ, किसी को कंफ्यूजन है अबाउट डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, सर ने बोला कि कंप्लीट हो गया, अगर ऐसा है तो कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करा जाएगा। पहले बताइए कि नहीं हुआ है। सर ने बोला कि मैंने तो बता दिया था सर कि एक्चुअली कंप्लीट हो गया है। सर आप निर्भय सर के ब्रो हो क्या, इलाहाबाद में पढ़ाते हैं? नहीं जी, we are from Patna. Okay, हम लोग आपको बात कर रहे हैं पटना से, पटना से, पटना से। और ऑफलाइन बैचेज 18 या 25 तारीख से ध्यान रखना, 25 तारीख से प्लेटफॉर्म इंस्टीट्यूट के अंदर ऑफलाइन की क्लासेस आपको मिलेंगे। प्लेटफॉर्म कोचिंग के अंदर ऑफलाइन के क्लासेस अगर कोई करता, हालाँकि अनाउंसमेंट हो जाएगी, प्लेटफॉर्म कोचिंग के अंदर ऑफलाइन की क्लासेस आपको मिलेंगे। माइक्रो प्रोसेसर करवाऊँगा। चलो क्या बात कर रहे हैं, नहीं हुआ सर, नहीं हुआ, अभी नहीं हुआ है। गुड इवनिंग सर, अभी नहीं हुआ, नहीं हुआ तो मैं बोलूँगा सर वो कंटिन्यू कर दे, एक दो लेक्चर अगर जो भी बच्चा है वो कंटिन्यू करेंगे ना, ठीक है। अगर ऐसा है तो मैं सर से रिक्वेस्ट करूँगा सर कंटिन्यू कर दीजिए। उन्होंने बोला कि शायद आपको बैच में बोला है कि हो गया है कंप्लीट। सर्किट सागर इसी का अल्टरनेट, पांच से छह के अल्टरनेट में, पांच से छह के अल्टरनेट में सर्किट सागर चलेगा। वो सर्किट के बेसिक कॉन्सेप्ट इंप्रूव करने के लिए कुछ ऐसे चीज जो आपको फंसाता है वैसे वैसे चीजों को कवर करेंगे। भी नहीं करवाएं, अच्छा फ्लिप फ्लॉप नहीं करवाएं, डिकोडर रह रहा है सर। मैं ये सोच रहा था कि आप आपको बोलूं ऑफलाइन के बारे में। ओके ओके ठीक है, ऑफलाइन तो हम लोग प्लेटफॉर्म पटना के अंदर कराएँगे, प्लेटफॉर्म पटना, ठीक है। चलिए, स्टेशन वाला प्लेटफॉर्म नहीं, फ्रॉम योर यूट्यूब चैनल, ठीक है, मैं बोल दूँगा अगर ऐसा है ना, मैं पटना आ गया हूं सर। ओके आलोक, बिल्कुल फिर चर्चा होगी। आई होप 25 जनवरी या 18 जनवरी से हम लोग कर रहे हैं, वो फाइनल आपको डिसाइड करके बता दिया जाएगा या कॉल कर सकते हो आप लोग।
अरे शायरी हो जाए, हो जाएगी शायरी। चलिए चलिए कुछ बेहतर हो। और ट्रांजिएंट कब होगा सर? हम इसी के सीरीज में कराते जाएंगे, सर्किट सागर के सीरीज में कराते जाएंगे। चलिए चलिए यार करो जल्दी आगे, हो गया, चीजें खत्म, चीजें यहाँ पे कंप्लीट है। नेक्स्ट क्लास में हम फिर कंटिन्यू करेंगे, नेक्स्ट क्लास में फिर कंटिन्यू करेंगे। कुछ तो ऐसा है कि ऐसे कहते हैं कि ना तेरे आने की खुशी रही ना तेरे जाने का गम, ना तेरे आने की खुशी रही ना तेरे जाने का गम, वो जमाना बीत गया कि कभी तेरे दीवाने हुए थे हम। चलिए चलिए फिर मिलते हैं। सर मैं पटना में कहाँ पे कोचिंग हूँ? चलिए ना, आप कांटेक्ट कर लीजिए, फोन पे कांटेक्ट करिएगा तो आपको पता चल जाएगा। फोन कांटेक्ट नंबर स्क्रॉलिंग पे है, चल रहा है, ऑफलाइन के बैचेस के रिगार्डिंग आपको मिल जाएगा चीजें, ठीक है। चलिए आज की क्लास को यहीं पे द एंड करता हूं, एंड करता हूं यहाँ पे। फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। अल्टरनेट में हम मिलेंगे थ्योरी के साथ, और इस अल्टरनेट में मिलेंगे प्रैक्टिस के साथ, इस अल्टरनेट में मिलेंगे सर्किट सागर के साथ, आप लोगों के साथ। और जो अपकमिंग जो भी मिलता है, अपकमिंग जो भी मिलता है चीजें ध्यान रखिएगा, जैसे कि यूटिलाइजेशन के कुछ कुछ वीडियो आपको मिल जाएंगे यूट्यूब पे, कुछ चीजें और एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग सर ने बोला है विकास सर की एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग करवा देंगे तो आपका वो भी चैप्टर हो जाएगा। तो कहीं से कोई टॉपिक बचने नहीं रहा है, बचेगा नहीं, आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है ना। ओके ओके, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Okay, bye bye, tata.